Press the bell icon on the YouTube app and never.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Bharat is India पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट और एक इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आए हैं जिसमें आप देखेंगे pakistan के मशहूर पत्रकार Sohaib Chaudhary को और उनके स्पेशल गेस्ट होंगी भारतीय शेरनी और हिंदुस्तान की बेटी नाज़िया इलाही खान जी, जो कि सुप्रीम कोर्ट की दबंग वकील हैं। और ये दोनों बात करेंगे हमारे प्यारे देश Bharat पे। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कर दें ताकि हम अपनी से लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय Bharat.
अरे जवाब तो दे दो, अरे जवाब तो दे दो। और कैसे सिर्फ दो मिनट के अंदर जस्टिन ट्रूडो के चुन्नू मुन्नू को गृह मंत्रालय से निकाला गया और कहा गया कि सिर्फ चौबीस घंटे का वक्त है बेटा, निकल जाओ Bharat से, निकल जाओ। और मुंह बनाता हुआ निकला, लेकिन अब फिर, फिर गोटियां बैठाने के लिए तैयार है जस्टिन ट्रूडो कि बस कैसे भी करके Modi जी मान जाएं, थोड़ा सा, थोड़ी सी रियायत कर दें। छब्बीस जनवरी गणतंत्र दिवस में वो ऐसे नहीं जाएंगे, उनको वीवीआईपी, उनको इनविटेशन चाहिए। वो ऑटो पे बैठने वाला तीन महीने पहले अरविंद केजरीवाल और पुलिस को कहने वाला कि मुझे सिक्योरिटी नहीं चाहिए, फिर Bharat के प्रधानमंत्री Modi जी पर कटाक्ष करने लगा कि Bharat का प्रधानमंत्री तो मुझे सु-, सुरक्षा ही नहीं दे रहा है। अरविंद केजरीवाल का बेटा मामूली सा शर्ट पहन करके घूमता है और हमें भी लगा कि भाई बाप मामूली सा है तो बेटा भी मामूली सा है, पर उस मामूली से शर्ट के पीछे बड़ा, बहुत बड़ा उसका बेटा स्कैम बाज, दो ट्रेडमिल से महीने में बीस लाख से ऊपर रुपया कमाता था। अब आप भी शौक हो गए कि दो ट्रेडमिल से बीस लाख रुपए ऊपर कैसे कमाया जा सकता है। अपोजिशन लीडर से लेकर के जो अभी मालदीव्स के प्रेसिडेंट हैं उनको बैठा करके ये बात बताई गई कि भले आप चाइना से मिल लो, भले आप pakistan को हवा दे दो, भले आप किसी से भी बात कर लो, लेकिन Bharat से ये जो मनमुटाव है अगर इसको आपने ठीक नहीं किया तो मालदीव्स बच नहीं पाएगा। ये फिफ्टी नाइन आवर्स पहले ये बातचीत हुई है। आज दिल्ली के लोग तुमको पता है पटाखे फोड़ रहे हैं और मिठाइयां बांट रहे हैं आपस में। वही ऑटो वाला जो अरविंद केजरीवाल का सबसे बड़ा भक्त था, वही गली कूचे वाले लोग जो अरविंद केजरीवाल के सबसे बड़े भक्त थे, आज मिठाइयां बांट रहे हैं, आज एक दूसरे को रंग लगा रहे हैं कि भैया दिल्ली का सबसे बड़ा चोर।
सबसे पहले ये बताइएगा कि आप क्या ऐसा स्टडी करती हैं, फिर उसके ऊपर क्या ऐसी आप अपनी ओपिनियन रखती हैं या क्या ऐसी बात करती हैं कि pakistan से भी अब लोग आपको देखने लगे हैं और आप कहीं ना कहीं दिल ही दिल में मानने लगे हैं कि हाँ भाई ये जो इंसान है बात कहीं ना कहीं सच करती नजर आ रही है। India में बहुत ज्यादा लोग मेरे जो देखने वाले हैं वो अब मोस्टली मुझे मेल करते हैं कि नाज़िया इलाही खान से ये ओपिनियन लीजिए, नाज़िया इलाही खान से इस टॉपिक पे बात कीजिए, क्या इसकी क्या वजह है, फिर उसके बाद टॉपिक पे आते हैं।
सच बोलना, मैंने हमेशा सच बोला है और प्रैक्टिकल चीजों को तथ्य और सत्य के आधार पर रखा है। लोग झूठ सुनना पसंद नहीं करते हैं अब लोग आ, हवाबाजी और ड्रामाबाजी अब पसंद नहीं करते हैं। मैं जो हूं वही मैं सामने आ जाती हूँ, तो शायद यही मेरी मेरा यही ऑरा लोगों को पसंद आता है।
ठीक है। और और मैं अगर ये सवाल करूं, जो कि मैं कमेंट सेक्शन में कहीं पे थोड़ा देखता हूं, या कुछ लोग जो आपके अगेंस्ट हैं वो ये बात करते हैं कि भाई नाज़िया इलाही खान ये देखती हैं कि भाई ऑडियंस ज्यादा मेजोरिटी हिंदू ऑडियंस है तो हिंदुओं के हक में बात करती हैं, इसलिए पसंद किया जाता है, तो आप उसका क्या जवाब देंगे? देखिए मेरा सवाल करना बनता है क्योंकि ये वही सवाल है जो कहीं मुझे देखने को मिलते हैं और मैं आगे आपसे करता हूँ।
देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि जो अच्छा करेगा मैं उसकी तारीफ करूंगी, जो अच्छी दिशा पर चलेगा मैं उसकी तारीफ करूंगी, जो मेरे Bharat के सक्सेस में, Bharat की तरक्की में अपनी तरक्की को ढूंढेगा मैं उसकी तारीफ जरूर करूंगी।
जबरदस्त,
आज भी हम एपीजे अब्दुल कलाम जी की तारीफ करते हैं क्योंकि वो अनमोल रतन है, हमारे Bharat के थे और रहेंगे। शायद मेरे मरने के बाद भी, मेरे मरने के बाद भी Bharat के बिरासी पॉइंट सेवन परसेंट हिंदू मेरी तारीफ ही करेंगे। तारिक फतेह साहब की तारीफ आज भी की जाती है। तो ऐसे लोग हैं जो औरंगजेब को बुरा बोलते हैं लेकिन वहीं पर दारा शिकोह को हम अच्छा बोलते हैं। तो ऐसे लोग हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि मैं उनकी तारीफ करती हूँ जो तारीफ के काबिल हैं, और मैं उनकी आंखें खोलती हूँ जो कहीं ना कहीं अपने आप को किसी एक ऐसी चीज में बंद कर दिए हैं और गलतियों पे गलतियां और, और अश्लीलता पे अश्लीलता, गुनाह पे गुनाह करते चले जा रहे हैं। तो मैं उनकी आंखें खोलने का काम करती हूँ।
ठीक है, बिल्कुल जबरदस्त जवाब दिया नाज़िया जी। टॉपिक की तरफ आते हैं। मालदीव, कभी आउट India कभी हेल्प India, क्या कहना चाहेंगी? अभी खबर ये आ रही है और काफी ज्यादा सुनने में आ रहा है कि मालदीव के प्रेसिडेंट ने प्रॉपर हेल्प मांगी है India से, और ये भी बोला है कि भाई India तो हमारा करीबी तरीन दोस्त है, करीबी तरीन साथी है। क्या कहना चाहेंगे इसके ऊपर? फिर उसके बाद जर्मनी की बात करेंगे।
हाँ जी, हाँ जी, इकतीस जनवरी को जितने भी ब्यूरोक्रेट, डिप्लोमेट, अपोजिशन मालदीव्स की अपोजिशन पार्टी जो है, अपोजिशन लीडर्स जो हैं, और यहाँ तक के जो मालदीव्स के प्रेसिडेंट हैं मोइजू, उनकी पार्टी के सारे लोग, लोगों ने भी अपने पार्लियामेंट में बैठ करके ये बात कहा कि उन्हें मोइजू को Bharat के प्रधानमंत्री Modi जी से माफी मांग लेनी चाहिए। उसके बाद तीस जनवरी को फॉरगिवनेस का एक गैजेट रखा गया मालदीव्स के पार्लियामेंट में कि भैया माफी मांगो, ऐसे ही हम बर्बाद हो चुके हैं, अब कहीं ऐसा ना हो कि pakistan की तरह कटोरा हाथ में लेना पड़े, उससे पहले माफी मांग लो। और उसके बाद फिर मात्र 59 आवर्स पहले मालदीव्स के जितने भी ब्यूरोक्रेट हैं, एक बंद कमरे में मीटिंग हुई और कहा गया अपोजिशन लीडर से लेकर के जो अभी मालदीव्स के प्रेसिडेंट हैं उनको बैठा करके ये बात बताई गई कि भले आप चाइना से मिल लो, भले आप pakistan को हवा दे दो, भले आप किसी से भी बात कर लो, लेकिन Bharat से ये जो मनमुटाव है, अगर इसको आपने ठीक नहीं किया तो मालदीव्स बच नहीं पाएगा। ये 59 आवर्स पहले ये बातचीत हुई है। अब बात आती है कि वो हर वो देश जो Bharat को अपने स्कूल के बस्ते का रफ कॉपी समझता था, इंपॉर्टेंट डायरी नहीं समझता था, आज वो घुटने पर बैठा है। और मैंने आपसे दो सेशन पहले भी ये बात कही थी कि Bharat आने वाले दस साल में उस ऊंचाई पर पहुंचेगा कि लोग नाक रगड़ेंगे कि भाई Bharat मुझसे खफा मत हो, मुझसे तो बिल्कुल खफा मत हो। तो आज मालदीव्स को हम आ, देख रहे हैं, सुन रहे हैं, और सिर्फ हम नहीं देख रहे हैं, ये पूरा पूरी दुनिया देख रही है कि Bharat के सिविलाइजेशन, Bharat के कल्चर, Bharat की सभ्यता, Bharat का संस्कार, Bharat का ऑरा, Bharat का प्रेजेंटेशन, Bharat की इकोनॉमी, Bharat का जीडीपी, Bharat का डिफेंस, Bharat का मेक इन India, पूरी दुनिया एक्सेप्ट कर रही है और पूरी दुनिया उसको फॉलो करने को तैयार है। पूरी दुनिया बायलैटरल रिलेशन करने के लिए परेशान है, पूरी दुनिया Modi जी के आंचल को, उनके दामन को छोड़ना नहीं चाह रही है। तो ये तो पूरी दुनिया देख रही है, सिर्फ हम और आप क्यों देख रहे हैं, पूरी दुनिया देख रही है। आपने, हम जब रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो रही थी तब भी आपने कहा कि क्या सीखना चाहिए। देखिए, मोइजू ने सीख लिया, मोइजू ने सीख लिया, उसको समझ में आ गया कि Bharat एक ऐसे जगह पर खड़ा हो चुका है जिस जहां पर अब हम Bharat से झगड़ा तो नहीं कर सकते हैं, मन मुटाव तो नहीं कर सकते हैं। खतर खतर देखिए, हमारे आठ पूर्व नेवी को कितनी इज्जत से भेजा वापस। एक तरफ कहा तो फांसी का फंदा बना चुका था, गले का साइज ले चुका था, और फिर दूसरे ही पल कुछ महीनों के अंदर हमने देखा कि बाइज्जत हमारे जितने भी पूर्व नेवी हैं वो दिल्ली के एयरपोर्ट पर पहुंच गए। हमने अपनी आंखों से, आप और मैंने कन्फ्रंटेशन भी किया कनाडा। आज तक जस्टिन ट्रूडो जवाब नहीं दे पा रहा है, जवाब नहीं दे पा रहा है। और हम तो बार बार कह रहे हैं, मेरे जेम्स बॉन्ड भी कह रहे हैं, अरे जवाब तो दे दो, अरे जवाब तो दे दो। और कैसे सिर्फ दो मिनट के अंदर जस्टिन ट्रूडो के चुन्नू मुन्नू को गृह मंत्रालय से निकाला गया और कहा गया कि सिर्फ 24 घंटे का वक्त है बेटा, निकल जाओ Bharat से, निकल जाओ। और मुंह बनाता हुआ निकला, लेकिन अब फिर फिर गोटियां बैठाने के लिए तैयार है जस्टिन ट्रूडो कि बस कैसे भी करके Modi जी मान जाएं, थोड़ा सा, थोड़ी सी रियायत कर दें। तो आज Bharat बहुत फक्र महसूस होता है, बहुत फक्र महसूस होता है शोएब, कि कहीं Bharat ऐसी जगह पर खड़ा था कि जब मनमोहन सिंह जी जाते थे किसी विदेश यात्रा पर, तो वो पीछे खड़े होते थे और सर झुकाकर खड़े होते थे, तो बहुत बुरा लगता था। फिर हमें हम भी कमजोर हो जाते थे, Bharat की जनता भी कमजोर हो जाती थी। लेकिन अब जब बॉस खड़ा होता है और जब जाते हैं वो द बॉस बन करके और सबसे प्रिय नेता दुनिया के बन करके जाते हैं हमारे Modi जी, हमारे Bharat के प्रधानमंत्री, तो हमारा भी कलेजा चौड़ा होता है। अब बात आती है कि क्या क्या pakistan को भी मालदीव्स की तरह, कतर की तरह, अरब की तरह।
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह नाज़िया इलाही खान जी का दमदार और बेबाक रिएक्शन आपको काफी पसंद आया होगा, जहां पे Nazia khan जी ने ना सिर्फ pakistan बल्कि pakistan का जो चचेरा भाई है यानी कि मालदीव्स, उसको भी उधेड़ के रख दिया। और एक बात तो बिल्कुल सही है, जो भी आज के समय Bharat से पंगा लेगा उसे अपने घुटनों पे आना पड़ेगा। तो आशा करता हूं वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए इंपॉर्टेंट लेटेस्ट इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी जबरदस्त वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय Bharat.